जदों गनित विच आपां जोड गुना कटाओ या पाग कर दे हां तां अपने कोल जिड्या संख्यावानू आपां जोड रहे हुंदे हां उना संख्यावानू उरक्मानू असी की कहन दे हां आओ आचापां इस सीजनू सिख्धे हां कि वर्तियां संख्यावानू की कहन दे हां जोड एडिशन दो जान दो तो वद जुडन वालियां संख्यावानू असी योजक एडेंड्स कहन दे हां जोड करनतो बाद आए उत्तर नू असी योडफल सं कहन दे हां योजक जमा योजक बराबर योडफल एडेंड प्लस एडेंड इकल्स टू संख्यावानू जिस तरह मैं एक सवाल लिया है छे जमा आठ जिसता उत्तर आया है चौद इस देविच जुड़न वाली पैली उपर वाली संख्याणू अपा योजक ते हेटली संख्याणू वी आपा योजक कहन दे हां ते आये होए उत्तर नूँ आपा जोडफल कहन दे हां अंग्रेची पाश्यादेविच उपर वाली रकम नूँ आपा एडन्ट अते हेटली रकम नूँ आपा एडन्ट कहन दे हां अते आये उत्तर नूँ आपा सम कहन दे हां कटाओ सब्ट्रेक्शन कटाओन वेले दो संख्यावां विच्चों वड़ी संख्याणू मफ्रूक इम्मिन्वेंट कहन दे हां कटावन न मिले दो संख्या मां विक्चों छोटी संख्या नूं कटावी संख्या सब्ट्रेंथ कहेंदे हाँ कटावन तो बाद आय उत्तर नूं असी अंतर difference कहेंदे हाँ मफ्रूप कटाव कटावी संख्या ब्राबर अंतर मिन्यूंट माइनस सब्ट्राहिंट इकोल्स तू डिफ्रेंस जिस तरह मैं एक स्वाल लिया है नौ कटाओ पंच जिस ता उत्तर आया है चार नौ वड़ी रकम होंदे का इसनों अपा मफ्रूक अते पंच छोटी रकम नीचे रखी जान दी है उसनों आपा कटावी संख्या कहन दे हां ते आये होई उत्तर नौ आपा अंतर कहन दे हां अंग्रेची पाशादेवीचे उपर वाली यानि वड़ी संख्या नू आपा मिन्यूंड अते छोटी रकम जड़ी आपा कटा रहे हैं उसनों सब्ट्राहेंट बोल दे हां अते आयेगे उत्तर नौ आपा डिफ्रेंस कहन दे हां इस्तो बाद गुना, मल्टिप्लिकेशन गुना करन वेले दो संख्यावां विच्चों इक संख्यानू गुनय यानि मल्टिप्लिकेंट अते दूसरी संख्यानू गुनक यानि मल्टिप्लायर कहन दे हां गुना करन तो बाद आये उत्तर नौ असी गुननफल प्रोड़क्ट कहन दे हां गुना, गुनक, ब्राबर गुननफल, मल्टिप्लिकेंट, इन्टु, मल्टिप्लायर, इकोल्स टु, प्रोड़क्ट, जेस्तरा मैं एक एथेवी स्वाल लेआ, तेननू साथ देनाल गुना करिये, ते उत्तर इक्की आंदा है, ते उपडली रकम तेननू अपा, यानि पैली रकम नू अपा गुने, ते दूस्री रकम नू अपा गुनक केंदे हां, ते आय उत्तर नू अपा गुननफल केंदे हा अंग्रेजी पाशा देवीचे, पहली रकबनू आपा, मल्टिप्लिकेंट, दूस्री नू आपा, मल्टिप्लायर केंदे हां, अते आये उत्तर नू आपा, प्रोडक्ट केंदे हां, इस्तो बार पाग डिवीजन, पाग करन वेले, जिस संख्या नू असी पाग करदे हां, उसनू पाज यानि डिवाइजर केंदे हां, जिस संख्या नाल पाग करदे हां, उसनू पाजक डिविडेंड केंदे हां, पाग करंतो बाद आये उत्तरनू पागफल, कोशंट केंदे हां पाग करंतो बाद बच गई संख्या जेकर होवे ता उसनू अपा बाकी केंदे हां रिमाइंटर पाज ब्राबर पाजक गुना पागफल जमा बाकी डिवाइजर इकोल्स तो डिविदेंट इन्टो कोशंट प्लस रिमाइंडर इक मैं सवाल जदो ला रहे हां उस्ते विच विचली रकम नूँ अपा पाज बाहर अगली जडी रकम बाहर है उसनू पाजक अते आयेगे उत्तर जड़ा पिछे उंदा है उसनू पागफल ते जे कर बाकी रकम रही है ते उसनू बाकी क्या चानदा है जिस तरह मैं एक सवाल लिया है कि सोला नू अपा तिन ते पाग कर दे हां सोला पाज है, तिन पाजक है, पंज पागफल है, अते जेकर बाकी रह गया, कोई ता उसनों बाकी कहन देहां, यानि एक बाकी है. अंग्रेजी पाशा देविच, येसनों विचली रकमनों डिविडेंड, बाहली रकमनों डिवाइजर, आयेगे उत्तरनों कोशन्ट, ति जेकर बाकी रहा है कोई, ति उसनों रेमाइंडर कहन देहां, जेस तरहां मैं एक स्वाल लेआ है, तीनों जेकर अपा सत्ते पा करिये ति सत्तु चौका अठाई बाकी रहे गे दो, तीनों आपा डिविडेंड कहन देहां, जिससे नाल आपा डिवाइड कर रहे हैं, उसनों आपा डिवाइजर, यानि सत अथे डिवाइजर है, अथे कोशन्ट आया गया उत्तर, यानि चार कोशन्ट है, ति रिमाइंडर दो बाकी हैं, जेकर मेरी ये कोशिश तौन नों चंगी लगी होए, दिकर पाकर के मेरे चैनल नों सब्सक्राइब चलो करो, अथे वीडियो नों वत तो वत शेयर करो, तांकि मेहनत, थैंक यू, थैंक्स फो वाचिंग,